अलो फ्रेंड स्वागत है आपका में चरपार आज हम आपके लिए लेकिया है बेसन और बैगन का बहुत ही ज़्यादा चरपटा कुरकुरा कराय नास्ता जिसे खाना तदूर की बात है आपने पहले कहीं देखा भी रही होगा वैसे तो आपने हजारों नास्ते खाए होंगे दूसरों को भी खिलाए होंगे लेकिन एक बार इस बैगन के नास्तों को बना कर देखिए आप सारे नास्ते भूल जाएंगे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा होने के साथ आप इसे लंबे समय तक श्टोर भी कर सकते और इस दिवाली आप इसे जरूर ट्रा रॉसरों से बनाकर सभी का प्यार जिन जी सकते तो इस रेस्टी को बनाने के लिए मैंने लिया है 300 ग्राम यहाँ पर मैने लंवे वाले बैगन का इस्तेफ़ किया है बहुत जर्ड़ा मोटा नहीं होना चाहिए इससे बहुत इच्छा रिज़ंट आएगा आपकी रेस्टी तो चलिए पटापट बनाना सुरूर करते हैं, तो पहले मैंने बैगन को अच्छे से वास कर लिया, अब मैं इसकी कटिंग करूँगी, कटिंग कैसे करनी आपको बताते हैं, तो यहां पर देखिए आप बैगन ले लीजिए, और नाइफ का जो यह नुकीला ला इससा होता है इस तरीके से आपको इसे वागन को कट लगाना है, तो यहां पर आपको चार कट लगाने खयाल यह रखना है, कि कट आपका बहुत ज़्यादा गहरा नहीं होना चाहिए, हलका हलका सा गहरा होना चाहिए, तो यह देखिए, इस तरह से मैंने चार कट आराम से लगा लिया है पूरा यहां तर देख रहे हैं आप लोग यह देखिए इसी तरीके से हम सारे वैगन में कट लगाएंगे तो यह रैस्पी आप एक बार जरूर ट्राय करना बहुत ज़दा यूनिक होने के साथ साथ काफी बढ़िया है तो यह देखिए इस तरह से लगा लेते हैं फिर आप स तो फैला हुआ लीजिए और इसमें मैंने तेल डाला है तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे जब तक आपका तेल गरम नहीं होगा आपको इसके अंदर कुछ भी नहीं डाला है बैगन को अच्छे से कपड़े से पोस्ट लीजेगा ताकि इसमें बिल्कुल भी नमी ना रहे अगर नमी रहेगी तो आप तेल में डालेंगे तो उसके छीटी आपके उपर पढ़ सकते हैं जो आपको नुक्सार पहुचा सकते हैं इसलिए बैगन को अच्छे से मैंने वास कर लिया है आप इस तरह से मैं बैगन को इसके अंदर डाल दूँगी यह देखिए तो यहाँ हाइ का फ्लेम आपको हाई रखना है लो फ्लेम पर पकाएंगे तो बैगन गर जाएंगे तो यहाँ पे आपको लो प्लेम का सिस्तमाण नहीं करना है हाई फ्लेम पर आपको इस यहां पर आपको इसे दोबनट पकाना है ज़्यादा नहीं पकाना है यह देखें इस तरह पर प्राइब हलका साथ नहीं दिखाती हूं यह देखें हमारे वेगन हलकाइब के सरे सॉफ्ट हो चुके बुरी तरीके से मैंने इसको कोक नहीं किया है अब यहाँ पे पैन को हमें गरम कर लेना है ना इसमें घीर डालेंगे ना बठर डालेंगे कुछ भी नहीं डालेंगे टियर तो यहां पे हमारा खानेला आसी जीरा है और आप चाहे तो शाहिए जीरा भी इस्तमाल कर सकते यायनि पुला वालाम और विसमें डाल करता नहीं यह Dayama मैंने तरान रख्आ है इस तरीके से दो रख्आ है जिस को मुझने अच्छे से विर लाज पी ओनस शुका है और המारफ टेशनी कंлек करतेक मेरे निहुत ओना करना ए और यह मुझना करना वह वह अपका फूरा कीम है थने डेunun Till करना दा करना है 있을 इसक rod hear पच्छा से ठंडा हो चुका है अब इसे हम एक मिक्सी के जार में टास्टर करेंगे यह वाले में तो चलिए टास्टर करते हैं फटा-फट तो फ्राइंट देखें इस तरह से टास्टर कर लिए अब इसमें हम डालेंगे दो ग्रीन चिली यानि हरी मिर्च अगर आप लोग ज कड़ी पते जो हमारे फ्रस वाले हैं यहां पर आपको ताजे वाले स्तवाल करना सुखा वाला कड़ी पते का टेश्ट पा अच्छा नहीं आता है इसको मीठी नहीं बोलते हैं यह किसके किसके वहां मिलती है कमेंड दॉफ से बताना और आब इसमें हम डालेंगे अधर जो पानी का इस्तमाल नहीं का था इस तरीके से हमारा यह ग्रीन मसाला रेडी हो चुका है जो हमने दर जरा रखा है बहुत ज़्यदा पाइल लेकिया यह देखे इस तरह से और आपको भी दर जरा रखना इससे इसका टेश्ट विल्कुर अच्छे से निकल आएगा तो चलिए इस एक कॉर्टोरी में टास्पर कर लेते हैं तो यह दिखें मैं टास्पर कर लिए आप इसके अंदर हम डालेंगे सबसे पहली चीछ है नमक क्योंकि नमक इसके अंदर नहीं है तो यहां पर मैं थोड़ा सा नमक डाली हूं आपनोंने टेस्ट के कॉर्टिंग डालना जितन ठोड़ा साबोज जीरा जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट और लूग आएगा और अब हम डालेंगे कास्मीरी लाल मेच क्योंकि हमने हाडी मेच डाली थी इसलिए हमने कास्मीरी लाल मेच डाली है जो तीकी नहीं होती है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आदा को आपस में मिला देंगे इस तरह से करीब से आपको दिखा रहे हैं ताकि आपके दिमाग में कोई भी सवाल हो तो उसका जवाब आपको यहीं मिल जाए आपको कमेंट करने की जुरूर ना पड़े फिर भी मेरे लिए प्यारा सा कमेंट जुरूर छोड़ना मुझे अच्छा उससे आपको पता लग जाएगा कि वैगन हमारा कितना अच्छा था तो मैंने इसके देख लिए थे कीड़े उड़े कुछ भी नहीं थे वहीं बन्ना आप लोगों मेंसे कई लोग कमेंट करके कहेंगे कि आपने तो देखा ही नी तो दियर जब मैंने इसको वास किया था त इस तरह से अच्छे से ठूठ ठूस कर भरना है जब मसाले होंगे तभी तो खाने में मजा आएगा यह देखें इस तरह से देख रहे हैं विल्कुल बढ़िया तरीके से हो गया अब हम बाकी वाले को भी इसी तरीके से इसके अंदर डाल कर फिल करेंगे तो चलिए सारे कर लेते पर दिखाते तो यहाँ पे में बता दूँत्त यहाँ लगा मैं तरफ इस तरह नहीं दीज़े देखें लॉगा देंग करने यहında पिल करते हैं अपने हाथ लसलों को साफ कर लेंगे इसकी फिर अप से मिलते हैं तो फ्रैंट देखे सारे मैंने कितने अच्छ से फिल कर दिया है बिलकुर मज़ा आजाएगा खाके तो यहां पर देखें वैनने एक बड़े के साथ यहां को यह COVID को सिक्टारु पाता है इसलिए इसलिए पाइस के दिबाय होगा कं वक्रण करीयोल एंड कोने की वेशंट उलिए अझा में वीडियो में चावल कोने के अब हम थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हमारा वैगं के अंदर पहले से नमक मौझूद है, मसाले का थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा तर्मरी कॉडर ताकि अच्छा सा खोबसला सा कलर आ जाएं और इसमें अब हम दालेंगे थोड़ी सी चुटकी भर कास्मीरी लाल मिर्च और अब हम इसके अंदर डालेंगे जीरा जीरा अगर आप नहीं डालना चाहते तो मड़ डालिए आपकी मड़ती आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं अब इसमें हम थोड़ा सा ओईल जो हमा शारी चीजे अच्छे से बेसन के अदर मिल जाएं आप यहां पर मैंने पानी लिया है थोड़ा थोड़ा पाई डालेंगे और इसको पहले मिक्स कर लेंगे अगर एक साथ पाई डाल देंगे तो लंग पड़ देंगे तो अब मैने इसमें एक कप पाई डाला है ज्यादा आपको नहीं जानना है इसका जो बेस बनेगा यानि हम जो बैटरा दनाएंगे वह बहुत ज़रा पतला नहीं होना चाहिए अगर पतला होगा तो मज़ा नहीं आएगा तो यहां पर देखिए मैंने इस तरीके से इसे अच्छे से पेट लिया है और मुझे लग रहा है मिक्स कर दिया है इस तरीके से आपका बैटर होना चाहिए यह देखिए करी इस आपको दिखा रहे है रनी होना चाहिए बिल्कुल अच्छे से स्मूध मखर मलाई अब इसको हम कवर करके पांच मिलेट का टायन देंगे क्योंकि हम इसके अंदर कोई भी बेकिंग पॉर्ड पूलने के बाद इस तरीके से और ठीक हो गया है बस इतना ही ठीक होना चाहिए बहुत ज़्यादा को पतला नहीं करना है अब हम क्या करेंगे चमबच को कर देंगे साइड में तो चलिए चमबच को मैंने कर दिया साइड में और यह हमारा चटपटा जो आप ऐसे भी खा सक तो अब हम इसके उपर इस तरह से पेशन बोर्ट ढालेंगे आप चाहे तो हाँ से भी कर सकते यह देखिए विल्कुल अच्छे से कबर करेंगे तो चाहे तो इसको भी याई डंथड को भी कर सकते और अब हम इसको विल्कुल आराम से उठाएंगे चमबच से और अपने त तो यहां पे देखे मैंने जो ते्र लकाना तो पहले से हमारत रख दिया था और हम चम्मच को बदले हैं ऑब बने रहां आगा तो यहां पर अगर आफी कराई थो आप इसमें ज्दा मां डालना तो यहांason मेने दो में बादन जालूंगे आप इसको धीमी धीमी आज़ पर हम शिकने देंगे यानि पकने देंगे तो यहां पर जब यह बिल्कुल अच्छ से एक साइज से क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसे टर्ण करेंगे और आप इस तरीके से एक बार बना कर देखना मज़ा जाएगा आपको खाके पड़ेगी तो चलिए इसको पकाने के बाद मिलते हैं तो फ्रैंट दो मिर्ट हो चुका है बिल्कुल अच्छ से डन हो गया है अब मैं आपको करीब से दिखाते हैं इसको यह देखें कितुना बहदरीन सा बना है देख रहें आप लोग अब मैं इसको निकाल लूँगी प फुवसूरत सा नास्ता जिसे हमने बैगन और बेशन से बनाया है देख लिजेश का फाइनल रिजट कितना ज़दा बहतरीन आया है कितना जदा किस्टी बना है यह देखिए और सारे ही क्रिश्टी बने हैं यह देखिए और जो बेशन है मारा बिल्कुल अच्छ से कोट कि कितना बहतरीन यह अंदर से कुख हुआ है तो यहां पर देखिए इस तरह से जब आप इसको कट करेंगे तो आपको इसको पता लग जाएगा कि यह बिल्कुल अच्छे से कुख हुआ है आप इस तरह से छोटे लिट्रे पीसे डिवाइटर के महमानों को सर्फ कर सकते या पूरा इसी के साथ ही सर्फ कर सकते हैं यह देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारा नाइफ अंदर तक जा रहा है जिसका मतलब यह बेहतरी तरीके से कुख हो गया है तो चलिए मैंसे इस कचप के साथ इंज्वाइए करती हूँ आप भी बनाईए खाई अपनी फैमली वालो है अगर लिक्वेड होगा तो कवर नहीं करेंगा वाइंटेक के मिलते हैं बहुत ही जल्दी आसान देश्वी के साथ अपना ख्याल लेखिए